नमस्कार, फिर से स्वागत है आप सभी का। और आप सोच रहे हो कि ये अचानक से चीज़ें कैसे चेंज हो गई, दाढ़ी कहाँ चली गई, ये सब। तो जैसे हम बोलते हैं परिवर्तन ही संसार का नियम है। लास्ट रिकॉर्डिंग के टाइम पे थोड़ा सा टेक्निकल इश्यूज हुए थे, इसलिए उस रिकॉर्डिंग को हमें रोकना पड़ा था। बट आज हम फिर से चालू करते हैं और हमारे साथ सर हैं। हम सर के साथ बात कर रहे थे हेतुओं के बारे में। हेतु मतलब बीमारी पैदा करने वाले कारण। आप भी पक गए होंगे कि यार क्या ये हेतु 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 है, मैं भी पक गया हूँ पूछ पूछ के। तो चलिए सर से ही पूछते हैं कि सर, आयुर्वेद में हेतु हेतु हर जगह ये हेतु ये हेतु, तो ये हेतु है क्या और इसकी इतनी बातचीत की क्या ज़रूरत? डायरेक्ट दवा बताइए ना।
हाँ, तो आपने क्वेश्चन सही पूछा। आपने अभी परिवर्तन शब्द का उपयोग किया, यहाँ पे आयुर्वेद परिवर्जन शब्द यूज करता है और ये कहता है कि संक्षेपतः क्रिया योगम निदानम परिवर्जनम। संक्षेपतः इन शॉर्ट क्रिया यानी ट्रीटमेंट, उपचार क्या है वास्तविक रूप में आयुर्वेद में, तो वो है निदान परिवर्जन। अभी निदान शब्द का अर्थ क्या है? हमारी सामान्य भाषा में निदान को और ये इंफॉर्मेशन, ज्ञान, आप नॉलेज आप, लेकिन आयुर्वेद की दृष्टि से आयुर्वेद ये कहता है कि निदान का अर्थ है हेतु यानी कॉजेस, जिन कारणों से बीमारी अभी शरीर में बढ़ गई। तो आयुर्वेद का मानना क्या है कि इन शॉर्ट ट्रीटमेंट माने निदान को, हेतुओं को बंद करना। जैसे कि युद्ध भूमि में युद्ध लड़ा जाता है, सामने शत्रुओं के सैनिक रहते हैं, तो उसकी रसद जो रहती है, अनाज, शस्त्र, कपड़े, दवाइयाँ सब उनको सप्लाई होता है, वो काट देते हैं, बीच में स्टॉप करते हैं, उसके ऊपर हल्ला यानी कि उसके ऊपर कुछ शस्त्र डाल देते हैं, तो वो रसद रुक जाती है और युद्ध जीता जाता है। उसी तरह से पूरे हेतुओं को बंद करना, इसका मतलब है दोषों को बढ़ाने का चांस ना देना शरीर में। और आयुर्वेद यह कहता है कि यही ट्रीटमेंट है और इसी से हमें ट्रीटमेंट शुरू करनी है। इतना महत्व है हेतु का।
वाह, कमाल की बात सर ने बताई कि हेतु मतलब बीमारी रूपी आपके दुश्मन, और उन दुश्मनों को अगर आप सप्लाई बंद नहीं करोगे तो कितनी भी दवाइयाँ खा लो आपको कुछ होने वाला है नहीं। तो पहले बीमारी जो आपके शत्रु है उनको सप्लाई बंद करो, मतलब खान पान की गलतियाँ ठीक करो। सर, परिवर्तन शब्द से हमने शुरुआत की थी। आयुर्वेद में अलग अलग तरह के मौसम बोले गए हैं, तो क्या मौसम बदलने से भी Acidity हो जाती है?
बिल्कुल होती है। आयुर्वेद ये कहता है कि जैसे मौसम बदला जाए, जैसे कि आयुर्वेद ये कहता है कि उष्णे उष्ण काले घनान्ते च विशेषतः। इसका मतलब ये हुआ कि घनान्ते च विशेषता मतलब घन यानी बादल, बादल जब रुक जाते हैं यानी बादल से बारिश गिरना जब रुक जाता है, यानी वर्षा ऋतु जब रुक जाती है और आगे की ऋतु शुरू होती है, इसे हम शरद ऋतु कहते हैं, जैसे कि सितंबर और अक्टूबर का महीना।
वहाँ पे पित्त ज़्यादा मात्रा में इस ऋतु में बढ़ा हुआ होता है और इसी कारण उस समय अम्लपित्त के रोगियों को ज़्यादा तकलीफ होती है। वैसे उष्णकाल दो बताए गए हैं, जैसे कि गर्मी के दो सीज़न होते हैं, एक बड़ी गर्मी का सीज़न, छोटी गर्मी का सीज़न। बड़ी गर्मी जो होती है वो मार्च, अप्रैल, मई महीने में होती है और छोटी जो गर्मी होती है पूरे साल भर में वो सितंबर अक्टूबर महीने में होती है। तो आयुर्वेद का कहना यह है कि छोटी गर्मी का जो सीज़न है शरद ऋतु का, वो ज़्यादा नुकसानदायक है अम्लपित्त के रोगियों के लिए। और आयुर्वेद ये कहता है कि वर्षा ऋतु में अम्लपित्त के रोगियों में पित्त का वास्तविक रूप में संचय होता है और उसकी बढ़ोतरी शरद ऋतु में होती है। तो सबसे नुकसानदायक यानी कि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक शरद ऋतु यानी सितंबर अक्टूबर महीना है।
ओके, तो चलो हम तो सोचते थे एक ही गर्मी होती है, बट आयुर्वेद बोलता है कि भाई दो टाइप की गर्मी होती है और ख़ास करके अक्टूबर वाली जो गर्मी है वो आपको Acidity में ज़्यादा तकलीफ़ करेगी। सर इसी से याद आया कि कई लोगों के साथ ऐसे होता है कि वो बोलते हैं कि हम मुंबई आते हैं तो हमें Acidity हो जाती है, गांव जाते हैं तो Acidity ठीक हो जाती है। तो ये क्या है कि मुंबई आए मतलब मुंबई में Acidity ज़्यादा होती है क्या?
हाँ, तो ये कह आयुर्वेद का मानना ये है और कहना है कि पित्त जो है या कोई भी दोष है उस पर प्रकृति बा, बाहर की जो हमारी जो हवामान है, वातावरण है, उसका भी असर होता है। जैसे हमने ऋतुओं की बात की, वैसा है प्रदेश, प्रदेश इसको देश कहा है, भूमि कहा है। और अनूप देश जहाँ पे पानी ज़्यादा है, समुद्र है, वहाँ पे बहुत सारी फॉरेस्ट एरिया है, जैसे मुंबई का प्रदेश है, तो इस तरह के प्रदेश को अनूप प्रदेश कहा गया है संस्कृत में, आयुर्वेद में। और इस प्रदेश में अम्लपित्त की संभावना ज़्यादा होती है।
ओके, तो वो मतलब केवल भारत देश ही नहीं है और भी अलग अलग देश है और मुंबई अनूप देश है। मतलब सर ने ये बताया हमें कि गीली जगह पे आप आओगे तो आपको Acidity ज़्यादा होगी, सूखी जगह पे शायद कम होगी। ठीक है सर, इसी से एक और सवाल मुझे याद आता है कि आयुर्वेद में अलग अलग टाइप के टेस्ट बोले हैं, मीठा, खट्टा, नमक, तीखा, कड़वा, कसैला, तो षड रस। जी जी, तो सर कोई ऐसे खास करके मतलब कुछ लोग बोलते हैं कि उनको मीठे से अच्छा लगता है, कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं उनको खट्टे से तकलीफ हो जाती है, कुछ को खट्टा अच्छा लगता है, तो कोई सर खास करके टेस्ट है जो Acidity बढ़ाते हो?
हाँ, टेस्ट यानी रस जिसे कहा है, षड्रस है, तो इनमें से तीन रसों का उल्लेख पित्त बढ़ाने वाले रस ऐसे कहा गया है। रस यानी उस रस के पदार्थ यानी वैसे टेस्ट के पदार्थ, जैसे कि कटु, अम्ल और लवण, इन तीन शब्दों का उल्लेख वहाँ हुआ है। कटु यानी तीखे, तीखा रस, अम्ल यानी खट्टा रस और लवण का मतलब है नमकीन, नमक वाले पदार्थ। तो इन तीन रसों के कारण शरीर में पित्त ज़्यादा बढ़ता है और अम्ल पित्त होता है। तो कटु रस वाले जो पदार्थ है, जैसे कि आजकल लोग अदरक मार के चाय पीते हैं और इतना अदरक डालते हैं और इतना उबालते हैं चाय, हम सोचते हैं कि अदरक बहुत अच्छा एक दवाई है, अदरक क्यों ना लिया जाए।
सर सॉरी टू इंटरप्ट, मुझे माफ़ कीजिए। सर कटु मतलब कड़वा, अदरक कहाँ कड़वी होती है?
हाँ, तो कटु का मतलब कड़वा नहीं है, कटु का मतलब तीखा है, जैसे मैंने पहले कहा, फिर से दोहराना चाहता हूँ, कटु का मतलब तीखा है और आयुर्वेद में तिक्त का मतलब कड़वा है। आयुर्वेद में तिक्त शब्द कड़वा, इस कड़वाहट के लिए उपयोग उपयोग में लाया जाता है और कटु का मतलब तीखा है। तो अदरक डाली हुई और बहुत उबाली हुई चाय अम्लपित्त का कारण है। अदरक और लहसुन की पेस्ट लोग डालते हैं, कितनी सारी तीखी चटनियाँ लोग खाते हैं, मिर्च जो है हरी मिर्च वो तल के तला तेल में तल के खाते हैं, वड़ा पाव के साथ खाते हैं। तो मसालेदार चीज़ों का उपयोग करना, जैसे कि नॉनवेज पदार्थ बनते हैं तो उसमें ज़्यादा तीखा मसाला नहीं डाला तो उसमें कुछ मज़ा नहीं आता है, तो उसमें ज़्यादा करके अदरक लहसुन डालते हैं। फिर ऐसे तीखे पदार्थ जो खाते हैं उनमें पित्त ज़्यादा करके बढ़ता है।
सर कुछ लोग गुड़ वाली चाय भी पीते हैं।
गुड़ वाली चाय,
हाँ गुड़ वाली आजकल बहुत चल रही है, बोलते हैं आयुर्वेदिक चाय।
अदरक और गुड़ वाली चाय पीते हैं। तो एक हम बाद में बात करेंगे ये गुड़ के ऊपर। और ऐसे भी लोग हैं हमारे यहाँ पे कि जो गुड़ से परहेज रखते हैं और गुलगुले आराम से खाते हैं, <laughs> ऐसी वाली भी चीज़ है। तो लोगों को ये पथ्य के बारे में ठीक तरह से पता नहीं, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। अभी बात कर रहे हैं कि किस किन किन वजहों से अम्लपित्त होता है और इसमें रस की बात हम कर रहे हैं। तो तीखे रस की बात हुई, अब है अम्ल रस। तो ये अम्ल रस जो है यानी खट्टे पदार्थ है, जिसमें टमाटर, इमली है, इनके अमचूर है, इनका उपयोग ज़्यादा करना। जैसे कि टमाटर का टमाटर का सॉस है, टमाटो सॉस है, सोया सॉस है, शेजवान सॉस है, बाद में शेजवान की चटनी है जिसमें ज़्यादा खट्टास होती है, और हॉट एंड सोर सूप है, बाद में आप साइट्रस सिट्रस सॉफ्ट ड्रिंक्स है, साउथ इंडियन पदार्थ है जैसे कि सांबार, रसम, इडली, डोसा, ये सब पदार्थ है। इन सब में खटास बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है। पाव भाजी में तो टमाटर ही टमाटर पड़ते हैं। तो और एक बात मैं <laughs> कहना चाहता हूँ, लोगों को भी कहता हूँ कि टमाटर का वास्तविक में उपयोग हमने लास्ट तीन तीस एक सालों से बहुत करना शुरू कर दिया। और मैं कहता हूँ ऐसे कि एक सिर्फ एक ही व्यंजन, एक ही हमारी पाक क्रिया बची है जिसमें हम टोमेटो नहीं डालते, वो है चाय।
कौन सी? <laughs> ओके।
बाकी सब में हम टोमेटो डाल चुके हैं। और उसकी जो वास्तविक जो ओरिजिनल टेस्ट है ना हमारी सब सब्जियों की पूरे भारत में, वो भी बदल गई है टोमेटो की वजह से। और लोग क्या करते हैं, सब्जियां लाते हैं एक किलो, टमाटर लाते हैं दो किलो, <laughs> इस तरह का रहता है। तो ये खटास ज़्यादा बढ़ गई है हमारे सब पाक क्रिया हम जो बनाते हैं घर में, जो व्यंजन बनाते हैं उसमें खट खट्टी चीज़ें ज़्यादा, जैसे इमली की गोलियाँ लोग खाते हैं, वो भी लोग पसंद करते हैं, वो खाते हैं। तो इससे खट्टा जितना शरीर में जाएगा उतनी उतना अम्लपित्त बढ़ेगा। तीसरी हम बात कर रहे थे लवण रस की।
तो जिसमें नमक नमक जिसमें ज़्यादा है ऐसे, जिसमें पापड़ है, वेफर्स है, चिप्स है, नाचोज है, ये सब पदार्थ जो है वो ज़्यादा नमक वाले। बाद में सूरत से आने वाली वो नमक वाली मूंगफली का लोग बहुत पसंद करते हैं, तो ये सब इसमें नमक ज़्यादा जाता है। एम एस जी वाले पदार्थ है, मोनोसोडियम ग्लूटामेट जो एक बहुत क्षार है और जिसमें मैगी और ऐसे पदार्थ बनते हैं, तो ये सब पदार्थ जो है इसमें नमक ज़्यादा होता है, तो इनसे पित्त ज़्यादा बढ़ता है, ऐसा आयुर्वेद में कहा गया है।
<laughs> बहुत इंपॉर्टेंट
तो तीखा, खट्टा और नमक ये वाली चीज़ें आपको उसमें आपको परहेज करना होगा, उसमें देखना होगा कि क्या हम वो ज़्यादा मात्रा में खा रहे हैं कि नहीं।
सर मेरे पास ऐसे भी मैंने पेशेंट्स देखे हैं जो मतलब नमक उनको अगर खाने में ना रहे तो उन्हें मज़ा ही नहीं आता है। मतलब हर चीज़ में, सलाद में, चावल, जिनको जो मिल जाए पहले वो नमक डालते हैं, ठीक। और फिर ऐसे लोग बोलते हैं कि उनको गर्मी की भी तकलीफ़ हो रही है। तो सर ये नमक का रिलेशन क्या है Acidity और गर्मी के साथ?
आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा और आयुर्वेद का एक दृष्टिकोण मैं आपको इस बारे में बताना चाहूँगा। आयुर्वेद ये कहता है कि रसः कटु अम्ल लवणाः वीर्योष्णाः यथोत्तरम। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि कटु, अम्ल और लवण, जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं, तीखा, खट्टा और नमक, ठीक है, इन तीन रसों में, इन तीन टेस्ट के पदार्थों में लवण रस का पदार्थ सबसे ज़्यादा उष्ण है।
एक बार और रिपीट कर दीजिए।
एक बार और, ओके। रसः कटु अम्ल लवणा वीर्योष्णा यथोत्तरम, तीखा, खट्टा और नमक वाले पदार्थों में नमकीन पदार्थ ज़्यादा उष्ण है। बहुत बार मैं ये देखता हूँ कि जिनके मुंह में छाले पड़ जाते हैं वो लोग तुरंत तीखा बंद कर देते हैं, और तीखा जैसे बंद करते हैं तो भोजन का स्वाद नहीं रहता, टेस्ट नहीं रहता, तो उसमें नमक ज़्यादा डालते हैं और क्या होता है, पित्त और बढ़ता है। तो इसीलिए नमकीन चीज़ों से दूर रहना चाहिए ज़्यादा, ऐसे आयुर्वेद कहता है। तो तीखा तो बंद करें, लेकिन नमकीन पदार्थ ज़्यादा नहीं जा रहे हैं ना आपके पेट में, इसका भी आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। तो ये बहुत अच्छी बात आपने पूछी और इस इसके रूप से मैं ये उत्तर आपको और ये इन्फॉर्मेशन, ज्ञान, आप नॉलेज आपके तक आपके माध्यम से पहुंचा सका कि आप सोचिए नमकीन पदार्थों के बारे में।
जितने भी प्रिजर्वेटिव्स हैं, नमक यूज़ होता है अचार वचार से लेके सब चीज़ में, और आजकल तो सर चिप्स भर भर के लोग चिप्स खाते हैं नमक वाला आइटम। तो Acidity की समस्या है और आप अगर सच में Acidity ठीक करना चाहते हैं, खास करके बाल बचाना चाहते हैं Acidity के साथ, तो आपको नमक कम करना पड़ेगा, क्योंकि आयुर्वेद में बताया गया है नमक सबसे गर्म है। सर टेस्ट की ही बात हो रही है, कुछ लोग सर ऐसे बोलते हैं कि अगर हमने मीठा खा लिया तो हमें Acidity हो जाती है, और कुछ लोग को खाने के बाद मीठा खाने की बहुत आदत होती है, तो ये क्या चीज़ है?
तो एक तो हमने ये सब उष्ण रसों की बात की। आयुर्वेद ये कहता है कि अम्लपित्त सिर्फ पित्त दोष से नहीं होता, अम्लपित्त कफ और पित्त दोनों दोषों से मिलके होने वाली व्याधि है। तो इसमें कफ जिससे बढ़ता है उसमें सब मधुर पदार्थ आते हैं, जैसे कि केक है, पेस्ट्री है, लड्डू है, आइसक्रीम है। ये लोग जब खाते हैं तो उनको वो हजम नहीं होता। हमने जैसे बात की थी कि अम्लपित्त अग्निमांद्य का विकार है, भूख कम हो जाती है, यानी कि अन्न की पचन क्षमता जो हमारी शरीर में है वो कम हो जाती है और उसकी वजह से ये बीमारी शरीर में निर्माण होती है। तो ये मधुर पदार्थ जो है, मैं जो मैंने आप, आपको कहे, इस सबसे पूरा भूख कम अगर हो गई तो अम्लपित्त बढ़ेगा। तो इसके लिए आपको ये भी ध्यान देना है कि ये पदार्थ आप ज़्यादा ना लें, ऐसा है।
मतलब Acidity सर बहुत सारे लोगों को लगती है और मैंने भी जब फर्स्ट टाइम आपको नहीं सुना था तब तक मैं भी यही सोचता था कि ठीक है Acidity मतलब पित्त जलन, तो ठंडा कुछ भी खा लो और ठीक हो जाओगे। बट आपने जैसे बताया कि आयुर्वेद बोलता है Acidity कफ और पित्त, ये दो दोष के बढ़ने के कारण होने वाली बीमारी है। सर कई लोगों को खाने के बाद मीठा खाने की बहुत हैबिट होती है कि खाने के बाद गुड़, चॉकलेट, पेस्ट्री ऐसे आइटम, तो क्या ये आदत आयुर्वेद के हिसाब से अच्छी है, खास करके अगर Acidity है तो?
आयुर्वेद में ये कहा गया है कि मधुरम आद्यात। मधुरम आद्यात का मतलब क्या है? इसका अर्थ ये है कि आप खाने की जब शुरुआत करें तो मधुर पदार्थ खाने की शुरुआत में होनी चाहिए, क्योंकि तब भूख बढ़ी हुई रहती है, आपको जो भी खाना खाए वो अच्छी तरह से आप पचा सकते हो। तो मधुर पदार्थ जो हेवी है, गुरु है, वो पहले खाए, ऐसा आयुर्वेद का कहना है। तो इसीलिए आप जो स्वीट्स खाते हो वो बाद में नहीं खाना चाहिए। स्वीट्स खाने के कभी भी शुरुआत में खाना चाहिए, भोजन की शुरुआत में मधुर रस, ये ध्यान में रखिए आज से।
हाँ, तो आप में से ऐसे लोग जिनको खाने के बाद डेयरी मिल्क चाहिए या फिर गुड़ खाने की आदत है और ये सोचते हैं कि आयुर्वेद में ऐसे लिखा है, तो आयुर्वेद में ऐसे नहीं लिखा है। सर ने जैसे बताया कि मीठा अगर आप कुछ भी खा रहे हो आपके खाने में तो उसको खाने के पहले रखो। सर खाने की बात हो रही है, पर हम मुंबई जैसी सिटी में हैं जहाँ पे लोगों को खाने के लिए ही टाइम नहीं है और हम बहुत बार देखते हैं कि लोग दौड़ते दौड़ते वड़ा पाव खाते हैं या खड़े खड़े मतलब भागते भागते खाना खाते हैं, तो क्या ये चीज़ भी Acidity कर सकती है?
आप बिल्कुल कर सकती है, क्यों नहीं। आप ये खाने के समय की बात कर रहे थे कि लोगों के पास समय ही नहीं है, तो खाने के समय के बारे में भी आयुर्वेद क्या कहता है, ये मैं थोड़ा सा आपको कहना चाहूँगा कि आयुर्वेद ये कहता है कि याम मात्रम न भोक्तव्यम, राम याम युग्मम न लंघयेत, यानी कि याम यानी कि अढ़ाई घंटा, याम मात्रम न भोक्तव्यम, इसका मतलब एक बार खाना खा लिया तो अढ़ाई तीन घंटे तक कुछ भी खाना नहीं खाना चाहिए। हमारे पेशेंट को हम बोलते हैं कि एक बार आपने खाना खा लिया तो उसके बाद अढ़ाई घंटों तक सिर्फ आपको बोलने की परमिशन है, बाकी कुछ खाने की परमिशन नहीं है। जैसे कि आप कोल्ड ड्रिंक्स, कुछ आइसक्रीम, चाय, कॉफ़ी, पानी, ये भी खाने के बाद मत लो। एक बार एक बार खाना हो गया तो बस आप चुप, बाद में कुछ खाना नहीं है, सिर्फ आप बोलो, काम करो, खाओ कुछ मत, ऐसा है। दूसरे इसका पार्ट है याम युग्मम न लंघयेत। इसका मतलब ये हुआ याम युग्म, युग्म का मतलब है दो, तो याम का अर्थ हमने देखा अढ़ाई घंटा, तो अढ़ाई घंटा प्लस अढ़ाई घंटा यानी पाँच घंटे हो गए। तो आयुर्वेद का ये कहना है कि पाँच घंटों तक, पाँच घंटों से ज़्यादा आप खाली पेट भी ना रहे। तो अढ़ाई घंटों का और पाँच घंटों का ये नियम आप ध्यान में रखें पूरे दिन में, और इस तरह से आपके भोजन की व्यवस्था रखें, खाने की समय की, तो आपकी बड़ी बहुत सारी बीमारियां जो पेट से संलग्न है वो कम रहेगी, ऐसा है। तो और लोग जो मैंने आपने बोला था मुझे कि चलते चलते लोग खा खाते हैं, तो वो तो क्या आजकल का फास्ट फूड है, फास्ट ज़माना है, लेकिन ये थोड़ी सी पेट पूजा लोग मंच करते हैं, थोड़ी सी पेट पूजा, वो वाली बात बिल्कुल ठीक नहीं। आप बैठ के खाना खाओ, आयुर्वेद में बोला गया है कि, और हमारी संस्कृति में आप पानी भी बैठ के पियो।
एकदम करेक्ट बात। अ, सर, फास्ट फूड को जंक फूड भी बोलते हैं और जंक फूड मतलब एक टाइप से आप कचरा डाल रहे हो और वो कचरा भी डाल रहे हो तो इतनी हड़बड़ी में डाल रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको Acidity होगी। सर बीच में आपने एक पानी का शब्द बोला कि खाने के बाद पानी भी नहीं पीना चाहिए, तो क्या पानी से Acidity हो सकती है? एक सवाल। और दूसरा सवाल, अगर पानी खाने के बाद नहीं पीना है तो कब पिए?
हाँ, तो आयुर्वेद में अम्लपित्त की फिर से वो हेतु की बात आ गई। आप बड़े पक जाओ, लेकिन ये मुझे कहना है कि हेतु का मतलब कॉज है और अंतरोदक पानम ऐसे आम्लपित्त का एक हेतु बताया है। इसका मतलब है कि खाने के समय, जब खाना शुरुआत की आपने खाने को और अंत तक आपको एक मर्यादित प्रमाण में पानी पीना चाहिए, बहुत ज़्यादा भी नहीं। और खाने के बाद तो बिल्कुल ही नहीं पीना चाहिए, खाने की शुरुआत में भी नहीं पीना चाहिए। खाने की शुरुआत में अगर पानी पिया आपने तो भूख कम हो जाएगी और आपका वजन नहीं बढ़ेगा, ऐसा आयुर्वेद कहता है। खाने के बाद अगर आपने पानी पिया तो वजन बढ़ेगा, ऐसा आयुर्वेद कहता है। तो इस इसलिए क्या करना चाहिए, खाने की शुरुआत से लेके ख़त्म होने तक बीच में ही पानी पीना चाहिए, और भी वो भी थोड़ा थोड़ा। जैसे कि हम मिक्सर में कुछ बनाते हैं, उसमें कोबरा डालते हैं, चटनी बनाने के लिए जो भी डालते हैं अंदर, तो उसमें क्या हम कितना पानी डालते हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं डालते, तो जितना चर्निंग के लिए ज़रूरी है उतना ही पानी पिए।
और अगर आपको पानी पीना है खाना खाने के बाद, तो मैंने जैसे कहा कि खाने के अढ़ाई घंटे बाद आप पानी पियो, इसके बीच कुछ मत पियो। वो खाना जो आपने खाया हुआ है उसको अच्छी तरह से डाइजेस्ट होने का समय तो दो। आप कुकर में चावल पकाते हो, तो अगर आपने कुकर में चावल रख दिए, पानी डाल दिया और वो रख दिया आपने चूल्हे पे, गैस पे रख दिया, तो क्या आप वो बीच में उसका ढक्कन खोलते हो? नहीं खोलते हो। उसका एक समय होता है। वैसे आपने खाए हुए अन्न को पचाने का भी एक समय होता है, वो समय को आप ध्यान में रखिए। वो अढ़ाई घंटे का समय है, तब उसके बाद आपको जो करना है वो कीजिए, जो गलतियां करनी है वो कीजिए।
ठीक है, सर ने आ, कमाल की बात बताई कि आपका खाना हजम होना मतलब चटनी बनाना। जैसे चटनी बनाते समय थोड़ा थोड़ा पानी डालते हैं कि प्रॉपर चटनी बन सके, वैसे ही खाना हजम होने के लिए आपको थोड़ा थोड़ा प्यास के हिसाब से पानी पीना चाहिए। तो खाने के बाद अगर आप दो ग्लास तीन ग्लास पानी पीने की आदत है, कई लोग तो लोटा भर के निपटा देते हैं, तो वो अच्छी आदत है नहीं। जैसे सर ने बताया कि डेढ़ घंटे बाद, डेढ़ घंटे बाद सर अढ़ाई घंटे, अढ़ाई घंटे बाद तक आपको पानी नहीं पीना है।
अढ़ाई घंटे,
सर पर खाने के बाद मुंह सूखता है तो क्या करें तब पानी के लिए?
एक दो घूंट पी सकते हो आप, एक दो घूंट जरूर पी सकते हो।
एक दो घूंट, एक दो घूंट आप पानी पी सकते हो। पानी से ही एक और चीज़ सर याद आई, कई लोगों को नहाने के बाद Acidity हो जाती है कि उन्होंने पानी से नहाया और उनको Acidity हो गई। अब ये क्या?
तो वो चीज़ ऐसी है कि आयुर्वेद में कहा है कि आप खाने के बाद बिल्कुल मत नहाइए। अगर ऐसी गलती आपने कर दी तो Acidity हो जाएगी। आपको जो कहा है ना कि जलन होती है तो वो हो जाएगी। तो आप खाने के बाद स्नान ना करें, पेट भरने के बाद स्नान ना करें।
खास करके ऐसे लोग जो कि सोचते हैं कि सुबह मैं पहले नाश्ता कर लूँ फिर ऑफिस जाना है तो मैं नहाऊंगा और तुरंत निकल जाऊंगा, ये अगर आपकी आदत है तो आपको बिल्कुल बंद करना चाहिए। क्योंकि आप भी सोच रहे होंगे यार दवा बताओ, कुछ चिकित्सा बताओ, ये सब क्या चालू है। बट इतना बड़ा आयुर्वेदा सोचता है Acidity के बारे में, ये नहीं कि बस छः सेकंड में खाओ और केस ख़त्म, जैसे कि हमने शुरू में बात की थी। सर ये सब तो खाने पीने लाइफस्टाइल की बात हो गई। अब कुछ ऐसे भी लोग हैं जो दुनिया भर के नियम पालन करते हैं, सब कुछ करते हैं, फिर भी Acidity हो जाती है, उनका क्या करें?
हाँ, तो एक बात जो हमारी यहाँ पे अब बात करते करते भी रह गई, वो है मानसिक कारण। हाँ, मतलब जो पथ्य का अंश बड़ी पूरी उनको सोच समझ है, पढ़ाई उनकी अच्छी है, उन्होंने ऐसे यूट्यूब पे बहुत कुछ देखा हुई है, उसका फॉलो भी करते हैं। लेकिन जैसे कि सुश्रुत संहिता में जहाँ पे बताया गया है कि पित्त प्रकोप किन कारणों से होता है, तो आप सोचते होंगे कि तीखा, खट्टा, ऐसा सब खानों का वर्णन वहाँ पे हुआ होगा, हुआ ही है। लेकिन वो श्लोक जो है सुश्रुत संहिता में, उसकी जो शुरुआत है वो शुरुआत इस तरह से करते हैं, क्रोध शोक भय आयास उपवास ही। पित्त का अगर बढ़ना है शरीर में तो शुरुआत ही क्रोध शोक भय से करते हैं। तो क्रोध यानी गुस्सा, शोक यानी सैड लगना, मतलब एक तरह का दुखी रहना, और भय यानी कि डरा हुआ डरा सा लगना। तो किसी भी थोड़ी चीज़ से हमें जब एंग्जाइटी या डर पैदा होता है मन में, तो इन तीन मानसिक भावों से ज़रूर पित्त का निर्माण ज़्यादा शरीर में होता है। और आयुर्वेद एक एक जगह पे चरक संहिता में ये भी कहते हैं कि जिसका मन क्रोध, शोक, भय इनसे आक्रांत हो तो उस व्यक्ति का पथ्यकारक भोजन भी अच्छी तरह से हजम नहीं होता। तो ये कारण भी जैसे वरीज, ये अम्लपित्त का कारण बताया गया।
कमाल की बात है कि आयुर्वेदा केवल शरीर तक ही नहीं मन की भी चीज़ें बताता है और चिंता, शोक, भय, क्रोध, दुख, शैया, प्रजा करे ऐसे करके श्लोक भी है जिसके बारे में सर ने बताया। क्या सर सोने उठने का जो एक टाइम है, जब हम मानसिक चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं तो कई लोगों के सोने उठने का टाइम फिक्स नहीं होता है, रात रात भर जागते हैं, ये नींद का इम्प्रॉपर होना भी Acidity का कारण बन सकता है?
बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि एक आठ घंटे की एक आपको नींद ज़रूरी है, आ, कम से कम छः घंटे की तो ज़रूरी ही है। और अकाल शयनम ऐसे आयुर्वेद में कहा गया है कि लोग आजकल क्या करते हैं, हमें बोलते हैं कि नहीं नहीं हम आठ घंटे की नींद पूरी करते हैं। कैसे पूरी करते हैं? तो नहीं, हम रात को एक डेढ़ बजे सोते हैं, सुबह नौ बजे उठते हैं, तो आठ घंटे की नींद पूरी हो गई। तो इसको अकाल शयन कहते हैं। रात का सोना रात का सोना है। आप अगर सोचोगे कि मैं आधा दिन सो जाऊं तो वो सही बात नहीं है। तो रात में ही आप अच्छी तरह से अगर नींद ले हुई, अगर वो नींद पूरी, तो ही आपका शरीर संचालन अच्छी तरह से, सब सिस्टम्स अच्छे रहें, ये बात ज़रूरी है।
और सर कई लोग जब सोने की बात हमने अभी शुरू की है तो कई लोग सर ऐसा है कि दोपहर का खाना खाने के बाद उनको नींद लेना बहुत पसंद होता है, तो चार चार पाँच पाँच घंटे भी नींद ले लेते हैं, बीस मिनट से लेके पाँच घंटे तक। इसका Acidity से क्या रिलेशन है?
हाँ, तो ये दिन का सोना, हाँ दिन का सोना, इसके बारे में हम बात करेंगे थोड़ी। तो आयुर्वेद में जैसे कहा कि कहा गया है कि अगर आपको रात को जागरण, रात को में जागरण हुआ, आप पढ़ाई करते बैठे अच्छी, हाँ नाइट शिफ्ट के, या फिर ये सब अच्छे कारण है, लेकिन मोबाइल देखते बैठे, पिक्चर देखते बैठे और आपको रात की नींद नहीं हुई, तो सुबह में दोपहर में कब सोना चाहिए? तो आयुर्वेद ये कहता है कि दोपहर का खाना आप खाओगे उसके पहले आप आपकी नींद पूरी करो, उसके पहले आपकी नींद पूरी करो और फिर बाद में खाना खाओ। जो जो आपकी नींद नहीं हुई, तीन घंटे नींद नहीं हुई, दो घंटे नहीं हुई, तो वो पूरी करो। दूसरी बात यह है कि दोपहर के खाने के बाद सोना, इसे दिवा स्वाप कहा है, दिवा स्वाप। तो स्वाप यानी मतलब निद्रा। तो दोपहर की निद्रा खास करके पित्त प्रकोपी, पित्त का प्रकोप करने वाली बताई गई है। इसलिए बहुत सारे लोग दोपहर में सोते हैं तीन घंटा खाने के बाद, और उठने के बाद तुरंत चाय पीते। जैसे चाय पीते वैसे उनको वो खट्टे डकार आना, सीने में जलन होना, मुंह कड़वा और खट्टा होना, ये सब तुरंत ही लक्षण शुरू हो जाते हैं। तो ये सोचते हैं कि ये चाय की वजह से होगा, तो चाय की वजह से तो होगा ही भाई, लेकिन आपने जो तीन घंटे की नींद ली है, दो घंटे की नींद ली है, वो वास्तविक कारण है, ये आप देखिए। तो दीवा सॉप करना, तो लोग क्या कहते हैं कि भाई हमें नींद आती है, हम क्या करें, हम क्या करें। तो इसमें कहा गया है कि आप पूरे लेटे हुए बेड पे ऐसे मत सोइए, आप कुर्सी में सोइए, बैठे बैठे सोइए। तो ये एक ऐसा मध्यम मार्ग है कि आप अगर आपको नींद बिल्कुल ही आ ही रही है, आँख मिट ही रहे, पलकें झपक रही है, तो आप बैठ के सोइए।
झपकी मारना एक टाइप से जिसे बोलते हैं कि आप झपकी ले लो, ठीक। तो आप में से ऐसे लोग जो acidity से परेशान हैं और किसी भी कारण से रात में काम करते हैं, ड्यूटी करते हैं, शिफ्ट है, कुछ भी चीज़ है, या रात में जागते हैं, तो सुबह पहले आप सो के नींद पूरी कर लो और उसके बाद ही खाओ ना। सर ऐसे भी बहुत से लोग देखे हैं कि नाइट शिफ्ट करते हैं, घर आते हैं सात आठ बजे, पेट भर के खाते हैं और सो जाते हैं।
हाँ,
तो ये भी सर acidity का कारण बन सकता है?
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल हो सकता है। हम ये बोलते हैं उनको कि आप बिल्कुल हल्का खाना खाओ, आ, सो जाओ अच्छी तरह से, नींद ले लो, अपनी नींद पूरी करो, उठने के बाद स्नान करो और बाद में खाना खाओ, इस तरह से।
इतने सारे कारण जानने के बाद अब हम चलिए और थोड़ी सी डिटेल्स जानते हैं acidity के बारे में। सर बहुत सारे लोग बोलते हैं कि उनको ऊपर जलन होती है, कुछ लोग बोलते हैं कि उनको नीचे की तरफ मोशन जहाँ से पेट साफ होता है, लेटरिन की जो जगह है, वहाँ पर भी उनको बहुत बार मिर्ची के जैसे जलन होता है। तो सर क्या acidity ऊपर नीचे की भी हो सकती है?
आयुर्वेद में अम्लपित्त के दो प्रकार बताए गए, जैसे आपने कहा ऊर्ध्वग और अधोग।
ओके।
और वो दोष जो शरीर में जमा जमा हुआ है, जैसे कि पित्त और कफ आमाशय में, स्टमक में पनप रहे हैं और अम्लपित्त वहाँ पे बन गया है, तो दोष जो है वो शरीर से बाहर निकालने के लिए तत्पर रहते हैं। जैसे कि हमने चूल्हे पे या गैस पे दूध रख लिया एक बर्तन में, तो जैसे वो गर्म हो जाएगा और अपने सही समय पे अगर वो गैस ऑफ ना किया तो बर्तन से बाहर आएगा। इसी तरह से हमारे शरीर में बढ़ा हुआ पित्त, कफ और पित्त, अम्ल पित्त दो तरफ से बाहर आता है, ऊपर की तरफ से, नीचे की तरफ से। ऊपर की तरफ से जब बाहर आता है तो उसे ऊर्ध्वग अम्ल पित्त कहते हैं और नीचे की तरफ से जब बाहर आता है तो उसे अधोग अम्ल पित्त कहते हैं। अब नीचे की तरफ से जब बाहर आता है तो उसके क्या-क्या लक्षण होते हैं वो हम जानेंगे। तो उसमें अतिसार यानी दस्त होना, एक या दो बार पतले मल, पतला मल बाहर आना, दस्त होना, ऐसे होता है पेशेंट को। और उसके बाद दो लक्षण दिखाई देते हैं। एक, गुदद्वार यानी मल का जो द्वार है वहाँ पे जलन होती है। दूसरा, जो मल बाहर आता है उसको एक अम्ल गंध यानी कि एक खटास वाली गंध रहती है। दो चीज़ें हैं, दो लक्षण बताए गए। और ये होने के बाद, मल प्रवर्तन होने के बाद पेट में दर्द होता है और पेट फूला फूला सा रहता है। दूसरी बात, इसमें कभी-कभी पूरे शरीर पे चकत्ते भी आ जाते हैं, फोड़ भी आ जाते हैं अधोग अम्ल पित्त में। तो इस तरह के लक्षण इसमें अधोग अम्ल पित्त यानी नीचे की तरह से जाने वाले पित्त में दिखाई देते हैं। ज़्यादा करके जो रुग्ण है हमें दिखते हैं वो ऊपर की तरफ से आने वाले पित्त के ही दिखते हैं, उसकी शिकायत ज़्यादा लोग करते हैं। जिसके जो लक्षण है वो आपको वो प्रसिद्ध भी है, जैसे कि खट्टे और कड़वे डकार आना, उल्टी होना, जो खट्टी और कड़वी उल्टी होना, उसके बाद में चक्कर आना, शरीर में पूरे शरीर में जलन सी महसूस होना, ये सब लक्षण है। कभी-कभी जो आती है ना जो उल्टी, वो उल्टी के रंग भी रहते हैं। आयुर्वेद में बताया गया कि कभी हरा रंग रहता है, बहुत ज़्यादा पीला रंग रहता है, कभी-कभी खून भी आ जाता है, कभी-कभी कृष्णवर्णी यानी काला रंग की भी, काले रंग की भी उल्टी हो जाती है। तो इस तरह की उल्टियों के रंग रंग भी बताए गए और जो अधिकाधिक गंभीर अम्लपित्त की काम में निर्देश करते हैं। तो इस तरह का उद्योग अम्लपित्त रहता है। तो दो तरह के अम्लपित्त होते हैं,
दो तरह की Acidity या अम्लपित्त सर ने बताई, कुछ लोग को नीचे से होती है जलन वलन, और उसमें सर ने कमाल की चीज़ बोली कि स्किन के ऊपर जो आपको फफोले होते हैं या कई बार त्वचा रोग होते रहता है और आप सोचते हैं कि स्किन की बीमारी है, पर वो नीचे वाले Acidity के कारण भी हो सकती है। और एक ख़ास बात सर ने बताई कि उसमें से बहुत गंदी या खटास वाली दुर्गंध, कई सर ऐसे भी पेशेंट हैं जो आके बोलते हैं कि इतनी बदबू आती है कि खुद को भी बर्दाश्त नहीं होता। और कल सर एक उड़ीसा की पेशेंट थी, कल ही उसने कंसल्ट किया, उसने बोला कि उसने दो साल तक कंटिन्यू सुबह उठ के दूध पीना, कि किसी ने बोला था पीना अच्छा होता है, और अब वो मतलब बोलती है कि उसके शरीर में इतना जलन होता है कि वो उसको बर्दाश्त नहीं होता है, और बोलती सर उसको नमक बर्दाश्त नहीं होता, मतलब नमक की कोई चीज़ नहीं होती। तो जो आपने इतनी सारी चीज़ें अभी तक बताई, सारे लक्षण उसमें थे।
सारे लक्षण।
सर आपने एक और चीज़ बताया ऊपर वाली Acidity में कि कई लोगों को पीला, कई लोगों को काले कलर का, इस तरह की अलग अलग टाइप की उल्टी होती है, तो सर ऐसा क्यों?
और एक भी लक्षण बताया है, काले पीला जैसे कहा ना, वैसे मांस यानी जो मटन रहता है वो जब धोया जाता है तो उसका जो पानी रहता है वैसे कलर वाली भी उल्टी होती है, ऐसे बताया गया है।
ओहो, ऐस
मांसोदक सन्निभ ऐसे वाली उल्टी भी होती है। और ये सब जो लक्षण है ना, ये लक्षण कैंसर के तरफ हमें निर्देश करते हैं। जब पेट में कैंसर होता है, गैस्ट्रिक कार्सिनोमा होता है, तो पहले ऐसे अम्लपित्त जैसे ही लक्षण दिखते हैं, लेकिन उल्टी में कभी-कभी खून आ जाता है, जैसे कि अल्सर हो गया या वहाँ पे कुछ अ, अंदर से जलन होके वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो गया, सूजन आ गई अंदर, तो उसमें ऐसी खून की उल्टी हो जाती है, या फिर मैंने जैसे बताया कैंसर में इस तरह की उल्टी हो जाती है। तो ऐसे रहता है बहुत बार।
तो Acidity एक जो बीमारी है वो आपको कैंसर तक लेके जा सकती है। इसमें ही याद आता है जब सर मैंने शुरू में प्रैक्टिस चालू की थी तो पुणे में जाता था और वहाँ पर एक व्यक्ति थे, उनको आदत थी कि जब Acidity होती थी तो वो आपने जैसे अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि फ्रिज का जो दूध होता है, फ्रिज में रखा ठंडा दूध वो पीते थे और जलन ख़त्म हुई, मतलब वो सोचते थे Acidity चली गई। और 20-25 साल बाद वो बोलते थे कि हम तो शाकाहारी है, कभी नॉन वेज नहीं खाया है, बाकी सारी चीज़ें, अल्कोहल नहीं किया, फिर भी उनको कैंसर कैसे आया? तो Acidity की बीमारी कैंसर तक जा सकती है। सर हम हमेशा वात पित्त कफ, वात पित्त कफ इसकी बात करते हैं, तो क्या ये वात पित्त कफ का Acidity से में भी कुछ टाइप्स ऐसे कुछ होते हैं?
हाँ, तो इसमें जैसे हमने ऊर्ध्व अधोग अम्लपित्त की बात की, वैसे तीन दोषों के कारण तीन अलग अलग टाइप्स भी बताए।
Acidity के तीन अलग अलग टाइप्स।
हाँ, तीन अलग टाइप्स, जैसे कि, और वो हर एक व्याधि में आयुर्वेद बताता है।
हाँ हाँ।
जैसे कि अगर खांसी हुई तो कफ के कारण होने वाली खांसी, वात के कारण होने वाली खांसी, ऐसे बताते हैं। तो वैसे अम्लपित्त में भी बताया गया है कि अगर कफ के कारण अम्लपित्त हो, कफ ज़्यादा मात्रा में बढ़ा हो, जैसे हमने देखा कि कफ पित्तज, कफ और पित्त के कारण Acidity होती है, अम्लपित्त होता है। तो अगर कफ के कारण अम्लपित्त हो तो उसमें दो तीन लक्षण मिलते हैं, जैसे कि गुरु कोष्ठता, यानी कि पेट भारी भारी सा रहना, फूला फूला सा रहना। दूसरा है उल्टी होना और उल्टी में कफ गिरना। तीसरी बात ये होती है कि आलसीपन, काम न करने की इच्छा होना। ऐसे दो तीन महत्वपूर्ण लक्षण बताए हैं। अगर पित्त से, पित्त ज़्यादा बढ़ने से अम्लपित्त हुआ, पित्त तो स्वाभाविकता बढ़ता ही है, लेकिन पित्त ज़्यादा मात्रा में है अगर, तो पहला लक्षण दिखता है वो है चक्कर आना, भ्रम जिसे कहते हैं, जलन होना, ऐसी चीज़ें पित्त के, और उसमें शिरशूल यानी हेडेक होना, ऐसे लक्षण हमें दिखते हैं। और अगर वातज यानी कि वात बढ़ने से भी अम्लपित्त होता है तो उसमें उसमें पूरे शरीर में एक सूचीवत वेदना यानी सुई चुभने जैसी वेदना, एक अलग सा लक्षण बताया गया है। दूसरा है कि पेट में और सीने में भी दर्द होना, ऐसा, और बहुत बार जमाई आना, छोटा सा लक्षण है, लेकिन ये दर्शाता है कि यहाँ पे वात बढ़ गया है। ऐसे छोटे छोटे लक्षणों को भी आयुर्वेद देखता है। सिर्फ अम्लपित्त यानी जलन होना, फिर उल्टी होना, इतने तक सीमित नहीं है। छोटे छोटे लक्षणों को भी आयुर्वेद देखता है कि इसमें कुछ कुछ कम ज़्यादा क्या हो रहा है, शरीर में कैसी परिस्थिति बन रही है, कब बन रहा है, क्या पित्त बन रहा है। अगर आप आप ये सोचो कि इतना डिटेल में क्यों देखते हैं हम, क्यों देखते हैं ऐसा सब छोटे छोटे लक्षणों को लिख के रखते हैं, पूछते हैं पेशेंट को, क्यों करते हैं ऐसा? क्योंकि उस पर हमारा हमारी दवाई निर्भर होती है, डिसाइड होती है। हम दवाइयों का ऐसे ही इस्तेमाल नहीं करते। हम ये सोच रखते हैं कि ये किस तरह का अम्लपित्त है, किस कारणों से हुआ है, और उसके अनुसार ही हम दवाई देते हैं, तो ही कहीं जाके ये हमारे पास आया हुआ रुग्ण जो है, जो सालों से परेशान है, महीनों से परेशान है, वो दो हफ्ते में, एक हफ्ते में ठीक हो जाता है।
ये ये बहुत बहुत कमाल की बात सर ने बताई और मुझे इसलिए इसमें हंसी आ रही कि यही हम आयुर्वेदिक डॉक्टर्स का दुख भी है। दुख ये है हमारा कि पेशेंट आता है, बोलता है acidity की गोली बोलो, इसकी दवा बताओ, और हम उसमें ढूंढते रहते हैं कि इसको वात है कि पित्त है कि कफ है। जब तक वो वाली समझ में नहीं आती हम कोई दवा बोलने की कंडीशन में रहते नहीं। और बहुत से पेशेंट सर ऐसे सोचते हैं कि अच्छा तुम लोग दवा छुपा रहे हो, तुम लोग पैसा लेना चाहते हो, बट हमारी तकलीफ़ ये है कि हम जब तक उसके पीछे का दोष ना निकाल लें तब तक कोई भी डाइट या दवा बताना आयुर्वेद के हिसाब से उतना सही नहीं माना गया। सर ये acidity में आपने बताया कि अलग अलग टाइप्स होते हैं, उसमें आपने बोला कि कफ वाली acidity में भारीपन होता है। कई पेशेंट सर ऐसा कंप्लेंट करते हैं कि सब कुछ ठीक था, जैसे ही खा लिया उनकी तकलीफ बढ़ जाती है, acidity नहीं होता बट पेट का भारीपन बढ़ जाता है। तो ये क्या कफ वाली acidity मानी जाएगी इसे?
कफ कफ वाली मानी जाएगी। जैसे मैंने कहा कि पेट भरा भरा सा रहना, बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं कि भूख लग गई, जैसे आपने कहा दो निवाले खा लिए, तुरंत ऐसा लगा कि पेट भर गया, ये कफ वाला है। और कफ के लक्षण भी हमें दिखाई देते हैं, जैसे कि लाला स्राव बढ़ना मुंह में, लाला स्राव यानी सलाइवा बढ़ना, मुंह से लार लार जिसे कहते हैं, वो ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में आना, ये भी लक्षण बताया गया है कफ का।
मुंह से लार जा, लार जा
तो ऐसे सारे लक्षण अगर हमें दिखेंगे तो हम कफ के बारे में ज़्यादा सोचेंगे, कफ वाले, कफ कम करने वाली अम्लपित्त की दवाइयाँ देंगे, इस तरह से।
कि दवा देंगे बट ऐसी दवाइयाँ रहेगी जो acidity के साथ कफ पे काम करेगी। Acidity के हम टाइप्स जान चुके हैं कि सर ने बताया कि acidity ऊपर नीचे से हो सकती है, वात पित्त कफ की अलग अलग टाइप के अलग अलग लक्षणों वाली acidity हो सकती है। सर मॉडर्न साइंस में जो भी डॉक्टर्स प्रैक्टिस करते हैं वो कई बार पेशेंट को acidity होती है तो कुछ रिपोर्ट्स कराने के लिए बोलते हैं, एंडोस्कोपी ऐसे कोई भी रिपोर्ट्स बोलते हैं। क्या आयुर्वेदा में भी इस acidity को जानने के लिए कुछ रिपोर्ट्स बोली गई है?
आयुर्वेद में तो जब आयुर्वेद की निर्माण हुआ हुआ शास्त्र का, तब तो ऐसे रिपोर्ट्स नहीं थे। तो कहीं भी ऐसे रिपोर्ट्स का जिक्र नहीं आया, उल्लेख नहीं आया है कुछ इस तरह का। लेकिन आयुर्वेद में मलमूत्र का परीक्षण है। उल्टी में जो आप बाहर आता है वो क्या है ये हम पूछते हैं, बारकाई से उसकी जानकारी लेने की कोशिश करते हैं कि आ, बाहर आया वो क्या था, कैसा था, उसका रंग कैसा था। सफ़ेद, कई बार लोगों को क्या होता है, उल्टी तो होती है, मुंह कड़वा होता है, खट्टा होता है, लेकिन उल्टी जो होती है वो पीली नहीं होती, वो सफ़ेद होती है। तो उल्टी का कलर कैसा है? अभी आपने आपने बात की थी अधोग अम्लपित्त की, तो तब मल प्रवृत्ति का रंग कैसा है, मूत्र का रंग कैसा है। आपको अगर पसीना आ रहा है तो पसीने का रंग कैसा है। अगर पसीने का रंग पीला हो तो हम ये देखते हैं कि स्वेद पीत स्वेद, ये पित्त बढ़ने बढ़ने की वजह से होता है। तो या फिर वो स्वेद के कारण, घाम पसीने के कारण बहुत सारे लोगों के जो अंडर, जो ये अंडर आर्म्स जो है, तो वहाँ पे भी बहुत सारी ऐसी बदबू आती है। तो ये सब देखते हैं हम और इसकी परीक्षा करते हैं। और रही बात अब मॉडर्न के साइंस के द्वारा करने वाले रिपोर्ट्स की, तो वो जो रिपोर्ट्स है वो हम देखते ज़रूर है, लेकिन हमारा जो डायग्नोसिस है, हमारा जो हमारी जो चिकित्सा है वो रिपोर्ट्स पे निर्भर नहीं रहती। लेकिन हम रिपोर्ट्स करने को भी कहते हैं। जैसे मैंने अभी जिक्र किया था, उल्टी में अगर हमें ऐसे लगे कि खून आया तो हम ज़रूर वो पेशेंट को कहेंगे कि आप एंडोस्कोपी करवा लो। आयुर्वेद की हम दवाएं दे रहे हैं इसका मतलब ये नहीं, क्योंकि पेशेंट को अंदर अगर अगर उधर जख्म हो गया, अल्सर हो गए, या फिर और कोई गंभीर बीमारी है, तो वो जानना सही सही समय पे ज़रूरी है। इसके लिए हम उसकी रिपोर्ट्स कहने को ज़रूर कहेंगे, एंडोस्कोपी करने को कहते हैं तब जब पेशेंट हमारे पास आता है और हमें लगता है कि कोई ये गंभीर समस्या है तब।
ओके, तो हम रिपोर्ट्स कराते हैं, बट ये जानने के लिए कि अंदर क्या चल रहा है। ज़्यादातर हम आयुर्वेद में उसे किस तरह की उल्टी या किस तरह के लक्षण हैं उनको वात पित्त कफ के आधार पे डिवाइड करके ट्रीटमेंट करते हैं। अब आते हैं ट्रीटमेंट के ऊपर। इतनी सारी चीज़ करने के बाद आप बोलोगे भाई दवा भी बता दो, पर चलिए सर से ही पूछते हैं कि सर सबका एक ही सवाल रहता है, कोई भी पेशेंट आता है इस Acidity से इतने साल से परेशान है, इसका परमानेंट इलाज बताइए। तो सर क्या इलाज है परमानेंट?
परमानेंट इलाज जो है, आयुर्वेद ये कहता है कि ये एक ही बार सबको मिटा दो, इन लक्षणों को भाई मिटा दो और हमें दवाइयों से, डॉक्टर से, बीमारी से सबसे मुक्ति दिला दो। तो उसके लिए हमें आयुर्वेद का आयुर्वेद ने कहा है कि पंचकर्म करवाओ,
पंचकर्म,
शोधन करवाओ, जो भी दोष बढ़े हुए हैं वो एक ही साथ शरीर से बाहर निकालो।
आप बर्तन को साफ करो। स्टमक जो है ना, एक बर्तन ही है, उसको साफ करो। साफ करो मतलब क्या, उसको पंचकर्म करो जो कि शरीर की शुद्धि करेगा। और उसमें वमन बताया है, चिरोत्थे अचिरोत्थे वा। अभी ये भी संस्कृत वर्ड आ गया, तो चिरोत्थो, चिरोत्थे यानी कि आ, बहुत आ, मतलब सालों से चल रहा अम्लपित्त, अचिरोत्थे यानी कि अभी अभी हुआ अम्लपित्त।
संस्कृत वर्ड आ गया।
कैसे भी तरह का, किसी भी प्रकार का अम्लपित्त हो, अगर इससे पूरी मुक्ति अगर आपको चाहिए तो आप वमन करवा लीजिए। ये आयुर्वेद का कहना है। पूरी तरह से आमाशय को, स्टमक को साफ कीजिए।
ठीक है, तो परमानेंट इलाज आपको चाहिए। बहुत बार होता है कि परमानेंट कुछ बोलो यार, ये गोली चूरन चटनी टैबलेट इन सबसे पक गए। तो सर ने बताया परमानेंट इलाज है पंचकर्म, और पंचकर्म में वमन। सर वमन जो आपने शब्द बोला उसका मतलब क्या होता है, पहले आप हमारे लोगों को ये बताइए, और वमन में एग्जैक्टली आयुर्वेद करता क्या है शरीर में वो भी बताइए सर। वमन मतलब पहले
वमन का मतलब पानी पी के उल्टी करना ये नहीं। पानी पी के या नमक का पानी पी के लोग उल्टी करते हैं, वो वाली बात नहीं। इसमें क्या होता है, एक शास्त्रोक्त विधि है। वमन एक शास्त्रोक्त विधि है। आ, मैं समझाना चाहूँगा आपको थोड़े से, मतलब उसकी थोड़ी उदाहरण देके कि जैसे हमने पहले कहा था कि ये दही का छोटा सा कण भी पूरे सारे दूध को फाड़ देता है, तो ये आमाशय में जमी हुई जो अम्लता है उसको साफ करने के लिए हमें वमन करना होगा। और उसका शास्त्रोक्त तरीका क्या है, तो उसमें पहले हम एक दवाइयों से बनाया हुआ घी पिलाने को देते हैं। वो कहते हैं कि इस विशिष्ट मात्रा में आप तीन दिन, चार दिन, सात दिन, पाँच दिन पीजिए। उसके बाद में हम पूरे शरीर को मसाज करते हैं। हाँ, उसे स्नेहन स्वेदन कहते हैं। और ये दोनों जो स्नेह, स्नेह यानी घी पेट में लेना और ऊपर से शरीर को तेल से मसाज करना, ये दोनों चीज़ों को स्नेह पान कहते हैं। वो मुंह में लिया हुआ और ऊपर से लगाया हुआ। तो ये स्नेहन, उसे स्नेहन और स्वेदन, स्वेदन का मतलब है बाष्प स्वेद यानी सेक लेना, स्टीम लेना।
स्टीम जिसको आम
तो ये घी आपने पी लिया, उसके बाद में पूरे शरीर को मसाज करवाते हैं, स्टीमिंग करवाते हैं। उससे क्या होता है, शरीर में जो पित्त फैल गया है वो पेट में आ जाता है, और शरीर में वैसे तो स्टमक में जमा हुआ भी तो रहता ही है, तो ये जमा हुआ पित्त शरीर से शरीर में फैला हुआ और ये दो क्रियाओं से शरीर में आया हुआ पित्त, घी पीने से और ऊपर से तेल लगा के मालिश करके ऊपर से स्टीमिंग करके आया हुआ पित्त है। इसको हम बाहर निकालने के लिए पेशेंट को सुबह में बुला के उसको दवाइयों का काढ़ा, दूध या गन्ने का रस ऐसे पिला के फिर बाद में दवाई चटाते हैं, उससे उल्टियाँ हो जाती है और पेट भरा हुआ या दूध या गन्ने का रस लेने से सही और सुलभ मात्रा में ये वमन हो जाता है। और ऐसे वमन हो जाने के बाद उसके आगे हम तुरंत भारी खाना नहीं खा सकते, सामान्य खाना है वो खाना नहीं खा सकते। इसके लिए छोटा छोटा हल्का हल्का खाना देके पाँचवें या सातवें दिन उसको पूरा खाने की इजाज़त दी जाती है। इसे शास्त्रोक्त वमन कहते हैं। और ये वमन करने के पहले पेशेंट की जांच की भी की जाती है, क्या ये वमन के लिए वो फिट है कि नहीं, उसका, उसकी उम्र देख के, उसको ब्लड प्रेशर, हार्ट की बीमारी तो नहीं है, कोई दूसरी बीमारियां तो नहीं है, वो देख के उसको वमन के लिए तैयार किया जाता है। तो अगर ये वमन अच्छी तरह से उसका हुआ और रुग्ण का सहकार्य मिला, उसने इस दौरान तो हम बहुत सारा पथ्य का करने को कहते हैं। जैसे कि आप अगर घी पीने को शुरुआत की आपने तो उस दिन से आपको चाय बंद करनी होगी, कॉफ़ी बंद करना करनी होगी, ठंडा पानी बंद करना होगा, गर्म पानी पीना होगा और खाना जो है वो थोड़ा कम मात्रा में खाना होगा, ऐसे उसके पथ्य है। तो ये घी पीने के बाद, मसाज करने के बाद, वमन करने के बाद, वमन अच्छी मात्रा में होने के बाद पाँच दिन, इसका जो पूरे जो दस बारह दिन पंद्रह दिन उसको जो लगते हैं, उसमें पूरी पथ्य का पालन, शरीर की शुद्धि अगर हो गई तो आप अम्ल पित्त से छुटकारा पा सकते हो।
वाह, तो सर ने बोला Acidity का या अम्ल पित्त जिसे हम आयुर्वेद में बोलते हैं उसका परमानेंट इलाज वमन है। वमन मतलब हम उसमें आयुर्वेद में जो सर ने बताया कि घी पीते और ये सारी चीज़ें करते हैं, उसमें आपकी जो फुल बॉडी एसिडिक हो गई है उस एसिड को खींच के पेट में लाया जाता है और फिर उसे निकाला जाता है। पर सर लोगों का एक सवाल इसमें ये उठता है कि आप करा तो उल्टी ही रहे हो ना, चाहे घी पिला के रहे हो, पिला कर कर रहे हो या कुछ भी करा रहे हो, तो हम सुबह उठ के अगर पाँच छः ग्लास या आठ दस ग्लास पानी पी ले और उंगली डाल के उल्टी कर दें तो वो भी तो उल्टी है। तो आपके वमन और इस उल्टी में क्या अंतर?
आपने तो देखा होगा कि एक बहुत बड़ी लंबी चलने वाली प्रोसेस है। वो ऐसे ही आपको समय बहुत है इसके लिए कर रहे हैं क्या? ऐसा है नहीं। आप जो आ, पानी पीते हो और उल्टी कर डालते हो वो दस मिनट की बात है और ये दिन, कई दिनों तक चलने वाली प्रोसेस है। ऐसा क्यों है? क्योंकि आप जो ट्रीटमेंट कर रहे हो वमन की, ये मूलगामी ट्रीटमेंट है।
मूलगामी मतलब जड़ से?
जड़ से निकालने वाली, ये जड़ से निकालने वाली ट्रीटमेंट है। और जैसे कहा, आप पानी पी के उल्टी करोगे तो क्या करोगे? ये जमा हुआ जो है पित्त निकालोगे, आज का पित्त निकालोगे। लेकिन सालों की गलतियां है ना, सालों की गलतियों की वजह से हमने पहले जो बात की थी कि अम्ल पित्त के कारण ये जो आहार का रस, फूड जूस जो बना है, वो शरीर में अम्ल होके फैलता है और उससे और भी कई बीमारियां होती है, तो शरीर में भी पित्त का संचय हो गया है। उसे हम अगर निकालना चाहते हैं तो यही एक सही तरीका है। आप सिर्फ पानी पियो और उल्टी करो, वो वाली बात, उससे ये हम पूरी तरह से अचीव नहीं कर सकेंगे, रिजल्ट नहीं पा सकेंगे जो आयुर्वेद कहता है वैसे वाले।
तो सर ने बताया कि एसिडिक आपकी बॉडी हुई है, उस एसिड जो आपके शरीर में अलग अलग जगह गया है, अगर आप उसको खींच के प्रॉपरली पेट में नहीं लाएंगे और ठीक से नहीं निकालेंगे तो केवल रोज़ पानी पिया, उल्टी कर दिया, ये आयुर्वेद का वमन नहीं है और ये नहीं ये सही तरीका है acidity ठीक करने का। पर सर हम ऐसे भी लोग देखते हैं जो बोलते हैं ठीक है आपने बोला उस दिन का एसिड निकल जाएगा तो हम रोज़ पानी पी के रोज़ उल्टी करेंगे, और कई लोग सर सुबह करते भी है ऐसा, तो क्या ये acidity के लिए सही चीज़ है ये प्रैक्टिस?
तो एक इस तरह का पानी पीना और उल्टी करना ये योग शास्त्र में भी बताया।
योग शास्त्र में जी।
और योग शास्त्र में कहा है कि ये महीने में आप एक या दो बार करें, रोज करना ये ठीक बात नहीं है।
हम्म
और उल्टी का अर्थ क्या है? उल्टी का अर्थ है जो मार्ग है वो मुंह से नीचे जाता है। उल्टी का मार्ग मतलब क्या? उल्टा उल्टा हो जाना, मतलब आप मुंह में जब उंगलियां डाल के करते हो तो उल्टी उल्टा मार्ग से आप निकालते हो शरीर के अंदर बैठे हुए दोषों को। एक बार सही है, अगर बार बार आप करते रहे तो वो जो कहा था मैंने पहले भी कि अन्ननलिका जो है, जो जहाँ पे आमाशय को मिलती है वहाँ पे एक स्पिंक्टर होता है, एक द्वार होता है। वो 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 उसमें क्या होता है, आप खाना खाते हो तो वो बंद हो जाता है, तो इसका एक स्पिंक्टर है। तो वो अगर आप उल्टी करते रहे रोज़ तो वो स्पिंक्टर का जो की जो कार्यक्षमता है वो कम हो जाती है। ठीक है, तो वो स्पिंक्टर की अगर कार्यक्षमता कम हो गई तो उसे एक लोअर इसोफेगस का जो स्पिंक्टर, उसे एल करके कहा जाता है, वो विकार वो हो जाता है और उससे फिर से वो रिफ्लक्स एसिड का काम और एसिड के लक्षण बढ़ ही जाते हैं,
जिसको जी आर डी बोलते हैं सर,
हाँ, वो बढ़ जाता
सर हम वमन के बारे में बात कर रहे थे तो आपने बोला कि जो एसिडिक बॉडी है उसको आपको ठीक करना है तो आयुर्वेद में जो वमन कर्म, शास्त्रोक्त वमन कर्म बोला है वो करना चाहिए।
अब कुछ लोग का फिर ये भी सवाल आता है कि ठीक है, मैं घर पे घी पी के उल्टी कर लूँ तो चलेगा क्या, या घर पे वमन कर सकते हैं क्या?
बिल्कुल नहीं चलेगा, क्योंकि मैंने जैसे कहा, हम रुग्ण को जब वमन देना चाहते हैं, करना चाहते हैं, तब उसकी जांच भी करवाते हैं, ब्लड प्रेशर देखते हैं, कई बार ईसीजी करवाने को कहते हैं, कई बार टू डी एको करवाने को कहते हैं, कभी-कभी ब्लड रिपोर्ट्स देखते हैं, ब्लड शुगर भी देखते हैं। ये सब देखना ज़रूरी होता है। और ये ज़रूरी होने के ज़रूरी जब टेस्ट हम करवाते हैं, अगर हमें लगे तो उसके बाद में ये पेशेंट का सिलेक्शन होता है कि क्या वो वमन के लिए सही मायने में फिट है कि नहीं है। तो ये फिटनेस पहले हम देखते हैं ज़रूर, और इसीलिए ये वमन घर में करवाने जैसी प्रक्रिया है नहीं। पंचकर्म सेंटर में जाके आप ज़रूर कीजिए, और पंचकर्म सेंटर में वहाँ पे तज्ञ तज्ञ वैद्य उपलब्ध है क्या, ये भी ज़रूर देखिए।
सर का बोलना है कि पंचकर्म के आपके जो भी सेंटर होंगे और जहाँ पे जो आयुर्वेदिक डॉक्टर्स होंगे उनके अंडर में ही आपको वमन करना चाहिए। तो ठीक है सर, ये समझ में आ गया कि चलो वमन हम आयुर्वेदिक वमन घर पे नहीं कर सकते। तो सर क्या ऐसा कर सकते हैं क्या कि बस मैं पंचकर्म सेंटर में जाऊं, मुझे Acidity है और मैं जाके बोल दूं मुझे Acidity है, मुझे वमन कराना है, क्या ये तरीका भी ठीक है?
बिल्कुल नहीं है, क्योंकि पहले आपको वहाँ के जो तज्ञ वैद्य है वो पहले आपको अच्छी तरह से आपका परीक्षण करेंगे और तुरंत आपको वमन भी नहीं देंगे। पहले आपको शमन चिकित्सा यानी जो दोषों को कम करने वाली, अम्लपित्त के लक्षणों को कम करने वाली, भूख को बढ़ाने वाली ऐसी कोई पहले दवाइयाँ देंगे, और दवाइयाँ देने के बाद उस उस आपके बॉडी को तैयार करेंगे वमन के लिए। तो ये जो उसको पूर्वकर्म कहते हैं, उसके पहले भी कई कई बार दवाइयाँ लेने की ज़रूरत होती है, तो ऐसा ज़रूरी रहता है। तो आप अगर चाहे कि मुझे अगर छुट्टी है मैं वमन करा लूँ, तो ऐसे होता नहीं है। आपको अगर वमन कराना है तो पहले वैद्य को मिलिए और बाद में छुट्टी का एप्लीकेशन आप डालिए।
ये बहुत ही कमाल की बात है, क्योंकि हम देखते हैं विदेशों से बहुत बार लोग आते हैं 10-15 दिन की छुट्टी लेके और बोलते हैं कि बस 15 दिन में हमें पंचकर्म कराना है, पूरी बॉडी साफ़ कराना है, और कई ऐसे सेंटर है जहाँ पे ये कर भी देते हैं। तो वो आयुर्वेद के नाम पे भगवान जाने क्या करते होंगे। जैसे कि सर ने बोला, पहली बात पेशेंट का सिलेक्शन किया जाता है कि उसकी बॉडी के लिए वो वमन सच में सूटेबल है या नहीं है, और अगर है तो फिर उसकी बॉडी को तैयार किया जाता है, तैयार करने के बाद ही वमन होता है। ऐसे नहीं कि मैं गया चलो मेरा वमन करना है और करा दो। तो ये एक कमाल की चीज़ सर ने बोली। सर वमन कर्म ये जो हम बातें कर रहे हैं, ये इसमें कितने दिन ऑलमोस्ट लग जाते हैं और खर्चा कितना आता है, क्योंकि ये सबसे बड़ी बात है।
कहा आपको कि पहले पूर्वकर्म जो है जिसमें घी पीना होता है और पूरे शरीर को मसाज करना होता है, ये सब कर्म करने के लिए पहले आपको पाँच या सात दिन लगते हैं, तीन से लेके सात दिनों तक लग सकते हैं। बाद में एक दिन की छुट्टी होती है जहाँ पे वो पूरा एक तरह का मसाज वगैरह कराते हैं। और बाद में जिस दिन आता है वो दिन आता है जब वमन कराते हैं एक्चुअली प्रधान कर्म जो कहते हैं जिसे हमें। और बाद में वो तीन दिन या पाँच दिन की रेस्ट भी होती है जिसमें आपको धीरे धीरे खाना बढ़ाया जाता है। तो कुल मिला के आप सोचिए कि बारह या पंद्रह दिन इसको लगेंगे। और खर्चे की बात आपने उठाई है तो खर्चे का तो मैं कुछ नहीं कह सकता। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में गए तो बहुत ही कम पैसों में इसका इलाज वमन कर्म हो जाएगा। आप प्राइवेट में गए तो उसको अलग चार्जेस लगेंगे। मुंबई में करें, पूना में करें, कहीं बेंगलोर में करें, दिल्ली में करें, वहाँ पे अलग अलग चार्जेस है। तो एक चार्ज ऐसा इतना ही चार्जेस है ये बताना बहुत मुश्किल है।
जगह जगह और सेंटर के हिसाब से कि किस जगह पे वमन कहाँ पे कितने दिन के लिए क्या किया जा रहा है, उन सारी चीज़ों पे वो डिपेंड करता है वमन का खर्चा, ऐसे सर ने बोला। सर ये तो हुआ ऊपर की Acidity ठीक करने के बारे में। आपने एक और चीज़ बताई थी कि कई लोगों को अधोगत मतलब नीचे की होने वाली भी Acidity होती है, उसमें कौन सा पंचकर्म करें?
देखिए, पहले तो आयुर्वेद ने बताया कि अम्लपित्त की चिकित्सा की शुरुआत वमन से ही होती है, भले वो किसी भी तरह का किसी भी प्रकार का अम्लपित्त हो। और आगे भी बताते हैं कि अम्लपित्त में बस्ती, विरेचन और रक्तमोक्षण ये तीन पंचकर्म भी किए जाते।
मतलब सारे पंचकर्म करने पड़ते हैं?
नहीं, नस्य रह गया।
ओके।
पांच कर्म में नस्य जो कहते हैं, नाक में दवाइयाँ डालते हैं, वो रह गया। वमन, विरेचन, बस्ती और रक्षमोक्षण ये तीन, ये चार पंचकर्म हम करते हैं। तो इसमें दूसरा आता है विरेचन। जैसे कि वमन में कहा गया वो घी पीते हैं, फिर से पूरे बॉडी को मसाज कराते हैं, स्टीम देते हैं और बाद में दवाई दे के उसे दस्त करवाते हैं। ठीक है, तो ये विरेचन कर्म हो गया। और इसका उपयोग अधोग अम्ल पित्त में भी होता है, क्योंकि वो जो पित्त नीचे की तरफ से जाना चाहता है उसको अच्छी तरह से आप निकाल दो। तीसरी बात है बस्ती की, यानी कि एनिमा की। कभी-कभी ऐसा अम्ल पित्त होता है कि जो बहुत सालों से रहता है और जिसमें जैसे आपने कहा कि वात के कारण भी अम्ल पित्त होता है, वात के लक्षण भी जिसमें दिखाई देते हैं, जिसमें सीने में और पेट में दर्द होता है,
सर बहुत डकार आना भी बात वाला है क्या?
डकार आता है, आते हैं, तो या पूरा, पूरा, पूरा शरीर टूटने जैसी फील होता है। तो ऐसे वात के लक्षणों में बस्ती की भी, बस्ती का भी उपयोग होता है। तो बस्ती चिकित्सा हम करते हैं जिसमें काढ़ा और तेल के बस्ती देते हैं।
सर आपने बताया कि पंचकर्म में वह जो Acidity का इलाज है, जहाँ से दोष निकलना चाहते हैं, अगर नीचे से निकलना चाहते हैं तो उनको विरेचन करा दिया जाता है। विरेचन मतलब सर वही लूज मोशन, पेट साफ करना। अब यहाँ पर भी वही सवाल आता है कि जब पेट साफ ही करना है तो मैं पानी पी के या मार्केट से कोई पेट साफ करने की गोली खा लूँ तो उससे भी पेट साफ हो जाएगा, तो उसमें विरेचन की क्या ज़रूरत?
तो वैसे वमन वाली बात होगी ना कि वमन में जैसे हमने कहा कि एक बिल्कुल शास्त्रीय प्रोसेस है, वैसे विरेचन भी शास्त्रीय प्रोसेस है और वो उसी ढंग से करनी होती है, उसके लिए उतनी रेस्ट लेनी होती है, उतना ही पथ्य पालन करना होता है, वैसे ही घी पीना होता है, तो ये सब करना होता है, उसकी एक अलग विशेषता है। आप ये सोचिए, आप ये मत सोचिए कि जल्दबाजी में हमने वो गोली ले ली, पेट साफ करवा लिया। पेट साफ करने के लिए विरेचन नहीं है, विरेचन पित्त दोष का उपक्रम है, उसकी ट्रीटमेंट है। आप पेट साफ हो गया तो वो आपको हासिल नहीं होगा। आपको शरीर में फैला हुआ पित्त दोष आपको किसी तरीके से पेट में लाना है और उसे बाहर निकालना है, और जम गया उसको बाहर निकाल, तो बाहर निकालने के लिए ऐसे आप गोली ले लो बाहर निकालो, ऐसे वाली बात नहीं है। पहले घी पियो, मसाज कराओ, सेक कराओ और करो। इसका एक कोई शास्त्रीय उसके बारे में उसकी एक बैठक शास्त्रीय है, आप ध्यान में रखिए।
तो सर ने बताया कि पंचकर्म कोई शॉर्टकट नहीं है कि बस दो गोली खाई या चार ग्लास पानी पिया और पेट साफ हो गया तो वो विरेचन हो गया। उसमें भी जैसे सर ने बताया पूरे शरीर से दोषों को खींच के पेट में ला के फिर उनकी क्लीनिंग की जाती है, तब तो उसका फ़ायदा है, ना कि कोई पेट साफ करने की गोली खा ली और लूज मोशन हो गया तो Acidity ठीक हो गई। पंचकर्म की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम जड़ से मिटाना Acidity, हमारा ये एम है, इसलिए ऐसी बातें कर रहे हैं। इसी में सर एक और टाइप देखा जाता है, आजकल वाटर एनिमा के बारे में बहुत सारी बातें होती हैं कि आपने बोला बस्ती करना है, मतलब तेल और काढ़े का आप दवाइयाँ जहाँ से पेट साफ होता है वहाँ से ले लो। तो सर वाटर एनिमा कितना फ़ायदेमंद है या वाटर एनिमा करना चाहिए क्या Acidity में?
वाटर एनिमा की बात आयुर्वेद में कहीं नहीं कही।
कहीं भी नहीं है।
हाँ, आयुर्वेद में कहा गया है वो है काढ़े का एनिमा। काढ़े का एनिमा मतलब दवाइयों से बनाया हुआ काढ़ा, उसमें आप शहद डालो, उसमें आप तेल डालो और कोई दवाइयाँ मिक्स करो और उसका उसका एनिमा दे दो। एक उसकी क्वांटिटी भी बताएगी कि किस कितने क्वांटिटी में वो देना चाहिए। और फिर वो काढ़े का एनिमा है, उसके बाद में तेल का एनिमा है, और तेल और काढ़े का एनिमा का एक टिपिकल प्रोसेस है, और उसी तरह से आप वो कीजिए तो ही आपको फ़ायदा होगा। सिर्फ आप वाटर का एनिमा लेते रहोगे तो पेट साफ हो जाएगा। पेट साफ होना मतलब वात कम करना नहीं है। वात अगर कम करना चाहते हो, वात के कारण हुआ अम्लपित्त अगर ठीक करना चाहते हो तो वहाँ पे तेल भी चाहिए। अगर वाटर एनिमा में तेल कहाँ से आया? तो हम पहले क्या करते हैं, पहले दिन और बीच वाले दिनों में तेल का एनिमा देते हैं, दवाइयों से बनाया हुआ तेल का एनिमा देते हैं और काढ़े का एनिमा। तो ये मिक्सिंग है, तेल काढ़ा तेल काढ़े का एनिमा। इस ये क्यों कहा गया? वात को जड़ से मिटाने के लिए। आपको पेट साफ नहीं करना है, आपको वात को जड़ से मिटाना है, ये ध्यान में रखिए। तो इसके लिए बस्ती का उपक्रम है, तो इस तरह से वो होता है।